Hello dear students, welcome back to my channel physics SPC latest cbsesamplepaper2026 का question number 5। A glass prism has internal angles of 45, 45 और 90 degree. The glass has a critical angle 45 degree. Which of the following ray diagram of depicts the possible path light through the prism? ये चार पाथ दे रखे हैं, मैंने ये ड्रॉ भी कर रखे हैं। देखो सबसे पहले ये क्रिटिकल एंगल दे रखा है ना हमें, तो इससे प्रिज्म के मटेरियल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकाल लीजिए आप ऐसे। क्रिटिकल एंगल का क्या फॉर्मूला होता है, sine C is equal to, यहाँ लिखते हैं N R upon N D. बहुत से बच्चों को sine C is equal to one upon mu याद होता है, वो तब वैलिड होता है जब एक साइड एयर होती है, ये हमेशा वैलिड होता है। हमेशा यहाँ लिखिए refractive index of optical rare medium और refractive index of optical denser medium, ये याद रखिए बेटा हमेशा, ठीक है नहीं। अगर एयर होगा तो यहाँ पे रेयर मीडियम एयर हो गया तो 1 हो गया, और डेंसर मीडियम जो प्रिज्म है उसका म्यू मान लो तो 1 अपॉन म्यू दिखाई देगा, है ना। अच्छा एक बात, अब यहाँ से क्रिटिकल एंगल हमें सीध रखा है 45 और इधर आपका एयर है तो रेयर मीडियम ये, और प्रिज्म के मटेरियल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हम एन डी मान लेते हैं, डेंसर मीडियम। तो यहाँ sine 45 is equal to air का 1 और इसका एन डी, ग्लास के प्रिज्म का इंडेक्स हो गया ये, ये 1 अपॉन रूट टू, 1 अपॉन एन डी, तो refractive index of material of the glass prism जो आ गया वो रूट टू आ गया ये। अब इससे क्या फ़ायदा है वो ज़रा समझते हैं। देखो ये रे जो है आपकी इसके पैरेलल है बेस के, तो ये एंगल 45 होगा पक्का, ज्योमेट्री से ऑल्टरनेट डिग्री एंगल हो गया। यहाँ से जब आप इस पर नॉर्मल ड्रॉ करोगे ऐसे तो ये 45 डिग्री होगा, तो इंसिडेंस एंगल 45 डिग्री हो गया फेस इसके लिए ए बी के लिए, ये ए डाला है ये बी डाला है, ए बी, तो इंसिडेंस एंगल हो गया 45। तो इस जगह पे लगा लीजिए आप स्नेल्स लॉ, ठीक है। तो लगाएंगे तो 1 इंटू फेस ए बी के लिए लिख रहे हैं, 1 into sine 45 is equal to 1, तो एयर का इंडेक्स हो गया, इसका रूट टू निकाला अभी हमने, तो root two into sine R one लिख लेते हैं, तो इसकी वैल्यू 1 अपॉन रूट टू और ये रूट टू और ये साइन आर वन, तो यहाँ से आर वन जो आएगा, देखो ये नीचे one upon two, one upon two कर लो, चलो एक बार स्टेप बढ़ा देता हूँ, आर वन ये साइन 30 डिग्री की वैल्यू है, तो आर वन की वैल्यू 30 डिग्री आएगी, ठीक है। अब जरा सोचो ये 90 है तो लाइट रिफ्रैक्शन एंगल 30 डिग्री आ रहा है, तो यहाँ से जब हम 30 डिग्री से ऐसे बेंड करेंगे, लाइट रेयर टू डेंस जाती है, टूवर्ड द नॉर्मल हो जाती है, तो टूवर्ड द नॉर्मल करें 30 डिग्री से ऐसे ऐसे जाएगा ये, तो ये एंगल 30 डिग्री आएगा इसमें। अब सोचो ये एंग इसके और इसके बीच में 90 डिग्री तो नॉर्मल था ना ये, ये 90 प्लस 30, तो इस ट्रायंगल को देखो, इस वाले को, इस वाले ट्रायंगल को, इस वाले ट्रायंगल को देखना, ठीक है, जो मैंने बनाया ये वाला यहाँ तक, तो ये हो गया 120, 120 प्लस 45, 120 प्लस 45 ये हो गया 165। तो ये एंगल कितना आएगा, ये वाला, अगर ये 165 है तो, तो ये आएगा 15 डिग्री, 15 डिग्री। और यहाँ पर अगर हम नॉर्मल ड्रॉ करेंगे ना ऐसे ही, तो इस रे के और इस नॉर्मल के बीच में जो एंगल आएगा ये वाला, ये आएगा 75। और ये एंगल किससे बड़ा है, क्रिटिकल एंगल से बड़ा है। जब लाइट डेंसर से रेयर जाती है तो एक बात हम जानते हैं, जब भी लाइट डेंसर से रेयर जाए और वो एंगल अगर इंसिडेंस एंगल क्रिटिकल एंगल से बड़ा हो तो सेम मीडियम में सेम एंगल से लाइट वापस आ जाती है, वापस आ जाएगी अगर इंसिडेंस एंगल क्रिटिकल एंगल से बड़ा हो। तो यहाँ देखो ये इंसिडेंस एंगल है, फेस किसके लिए, एसी के लिए। फेस एसी के लिए जो इंसिडेंस एंगल है वो 75 है और क्रिटिकल एंगल 45 है, तो आई ग्रेटर देन सी है, तो यहाँ टी आई आर होगा, ठीक है। तो टी आई आर होगा तो 75 से लौटेगा ये, तो ये ध्यान रखने आए, ये बिल्कुल कुछ इस तरह से बनेगा, बिल्कुल सिमेट्री होगी उधर की तरफ और इधर की तरफ, ये ऐसे, ये 75 से लौटा तो ये 15 डिग्री हो जाएगा, और ये 15 डिग्री हो जाएगा तो ये 45 और ये 15 60, तो ये 120 डिग्री आएगा दोबारा से, बिल्कुल सेम सिमेट्री बनेगी। 120 डिग्री बनेगा तो यहाँ से अगर हम नॉर्मल ड्रॉ करेंगे ना ये, तो ये 30 डिग्री आएगा। अब सोचो ये 30 है तो ये 30 प्रिंसिपल ऑफ रिवर्सिटी लग रही है बिल्कुल, तो ये 100% यहाँ पे 45 आएगा और पैरेलल निकलेगा इससे। चाहो तो इस जगह पे स्नेल्स लगा के देखो तो ये 45 ही आएगा। तो बिल्कुल सेम टू सेम डिट्टो ऐसे ही बनना है, तो ए चॉइस इज करेक्ट। मैं सब बताऊंगा पूरे चारों केस, आपको ये समझ में जरूर आया होगा पर, ठीक है। अब सेकंड पे आ जाओ, इस पे आ जाओगे तो देखो यहाँ पर इसको आगे बढ़ाओगे dead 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 dash, तो ये 90 डिग्री, तो ये 45 डिग्री, कहोगे ये 45 है तो ये 45, ये 90। ज्योमेट्री से देखोगे तो ये भी 45 और ये 45, तो यहाँ पर अगर तुम नॉर्मल ड्रॉ करोगे ऐसे तो ये भी 45 ही आएगा। तो इसमें भी इंसिडेंस एंगल 45 डिग्री है। सोचो अभी मैंने निकाला कैलकुलेशन की और क्रिटिकल एंगल सबका यही है, तो 45 डिग्री पर जब हम डाल लेते तो रिफ्रैक्शन एंगल जो 30 डिग्री आ रहा था, तो यहाँ पर भी 30 डिग्री आएगा। तो ये सोचो ये 45 तो ये 45, तो 30 डिग्री कुछ इस तरह से जाएगा, ऐसे जाना चाहिए था ये, तो ये 30 डिग्री पर आएगा इधर ऐसे, ये 30, सोचो ये 30 तो ये पूरा एंगल जो आएगा वो 60 आएगा। 60 और 45 हो गया कितना, 60 और 45, ये हो गया आपका 105, और 105 में से 180 घटाएंगे तो ये जो बचेगा यहाँ पे ये 75 बचेगा, और 75 बचेगा तो यहाँ नॉर्मल ड्रॉ करेंगे ये ऐसे, तो ये 15 डिग्री आएगा, और ये 15 डिग्री आ रहा है तो इस फेस की बात करें हम कौन से वाले, सी बी वाले फेस की। सी बी वाले फेस के लिए इंसिडेंस एंगल जो आ रहा है वो 15 डिग्री है और क्रिटिकल एंगल दे रखा है 45, तो आई लेस देन सी है, मतलब नो केवल रिफ्रैक्शन, टी आई आर नहीं होगा, सिंपल रिफ्रैक्शन। तीन केस होते हैं ना भाई कि अगर आपकी लाइट डाली और अगर ये angle incidence angle less than C है तो लाइट डेंस से रेयर जा रही है तो अभी फ्रॉम दी नॉर्मल हो जाएगी, मतलब रिफ्लेक्ट हो जाएगी, बाहर निकल जाएगी। लेकिन इंसिडेंस एंगल को बढ़ाते जाएँ तो एक इंसिडेंस एंगल पर जिस पे, जिसके लिए रिफ्रैक्शन एंगल 90 डिग्री होता है उस इंसिडेंस एंगल को हम क्रिटिकल एंगल कहते हैं। इसके लिए आर 90 डिग्री आया। और इंसिडेंस एंगल को और बढ़ा दें तो जैसे ही इंसिडेंस एंगल क्रिटिकल एंगल से बड़ा होता है तो सेम मीडियम में वापस आ जाता है सेम एंगल से, उसको टी आई आर बोलते हैं, है ना। ये तीन केस आपको आते होंगे। तो यहाँ आई लेस देन सी है, इसका मतलब लाइट बस सिंपल रिफ्लेक्शन हो जाएगा, अवे फ्रॉम द नॉर्मल हो जाएगी, ऐसे निकल जानी चाहिए थी, टी आई आर नहीं होना चाहिए था इसका, जबकि इसमें टी आई आर हो रहा है यहाँ पे। तो ये वाली बात तो बिल्कुल गलत हो गई। ये वाला केस और ये वाला केस एग्जैक्टली सेम है, पता नहीं क्यों दिए हैं ये और ये एक ही बात है। एरो इसने गलत ही बना दिया है, ये एरो मान लो ऐसे है ऐसे, तो ये उसमें कोई अंतर नहीं है, बस घुमा दिया उसको, सेम कहानी है, सेम डिट्टो। इसकी कहानी और इस, इसकी और इसकी कहानी सेम है। सोचिए कैसे, यहाँ से ऐसे लाइट गई, ऐसे नॉर्मल बढ़ाया, ऐसे टर टर, ये 45, तो ये भी 45, ये भी 45, नॉर्मल ड्रॉ करेंगे यहाँ से तो ये 45 आएगा। और फिर यहाँ पे वही फॉर्मूला लगाएँगे तो आर थर्टी डिग्री आएगा, ऐसे ऐसे जाएगा, ये 30 है ये वाला, तो ये 60 डिग्री हुआ ये वाला, और 60 45 तो ये 75 ही आएगा, और 75 ये नॉर्मल ड्रॉ करोगे तो ये 15 डिग्री आएगा, और 15 डिग्री आया तो इस वाले फेस से भी आई लेस देन सी है, तो लाइट फिर अवे फ्रॉम द नॉर्मल होके बाहर निकल जाएगी, इसीलिए ये भी गलत है। ये वाला क्वेश्चन और ये वाला क्वेश्चन सेम है, बट इसमें यहाँ गलती करी है इसने। यहाँ पे देखो ये पैरेलल आई थी और पैरेलल ही इमिट हुई थी, तो इसमें भी पैरेलल जानी चाहिए थी, लेकिन ये पैरेलल नहीं गई। बाकी का सब सेम है, सब कुछ सेम है। इसमें अगर आप देखोगे तो यही कहानी बनेगी। नॉर्मल ड्रॉ करोगे आप यहाँ से तो ये 45 आएगा, फिर वो 30 डिग्री से ऐसे जाएगा तो ये 30 डिग्री होगा, तो ये पूरा 120, तो ये 15 डिग्री आएगा, और 15 डिग्री आएगा तो ये एंगल 75 डिग्री आएगा, और 75 आया तो इस वाले फेस के लिए, कौन से वाले फेस के लिए, ये बी है और ये सी है, सी और बी, इसके लिए आई ग्रेटर देन सी हो जाएगा, तो टी आई आर होगा 75 से, 75 से वापस आएगा, ये 15 डिग्री आएगा, ये 120 आएगा, नॉर्मल ड्रॉ करोगे तो ये 30 आएगा, और जब ये 30 आया तो ये 45 डिग्री आना चाहिए, ऐसे निकलना चाहिए, जबकि इसमें ऐसे ना निकाल के पहला ना निकाल के उसको सीधे निकाल दिया है, इसीलिए ये भी गलत है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये ज़रूर समझ में आया होगा। मैंने चारों केस आपको बना के दिखाए और समझाए भी। पढ़ते रहिए और खुश रहिए।